संकाष्टी चतुर्थी 2021 गणेश्ची की क्रुपा पाने केलिये ये दिन है बेहद खास जानिये शुभम मुहूर्त महत्वव पुजन विधी पिद्न्यापन किंदू पन्चां की अनुसार प्रतीक माहद नो पक्षोय क्रुष्ण पक्ष और शुकल पक्ष की चतुर्थी ति तिथी को गणेश्ची की पुजन का विधान हाई क्रुष्ण पक्ष में पढ़ने वाली चतुर्थी तिथी को संकष्टी चतुर्थी और शुकल पक्ष में पढ़ने वाली चतुर्थी तिथी को विनायक चतुर्थी कहा जाता है इस बार मार्गशिर्ष मास में कुरुष्ण पक्षकी संकष्टी चतुर्थी 23 नवंबर 2021 दिन मंगलवार को पड़ रही है बुद्धि और शुभता के देवगनेश्ची को प्रसन करने और उनकी कृपा प्राप्त करने हैतु यह तिती थी बहुत महत्वर अखती है तो चलिये जानते हैन संकष्टी चतुर्थी का शुभं मुहूर्त महत्व और पुजनविधी विग्न्यापन संकष्टी चतुर्थी वरत का महत्व भगवान गणेश अपने भक्तोव के सभी विग्नोव को हर लेते हैन इसलिए उन्य विग्नहर्ता या विग्न विनाशक के नाम से जाना जाता है। संकष्टी चतूर्थी शुभ मुहुर्त मार्गशिर्ष मास्कृष्ण पक्ष चतूर्थी आरंभ 22 नवंबर 2021 दिन सोमवार राद 10 बजकर 27 मिनट से। मार्गशिर्ष मास्कृष्ण पक्ष चतूर्थी समापन 24 नवंबर 2021 मध्यरात्री 12 बजकर 55 मिनट पर चंद्रोदय का समय वीस तास 27 मिनिटे दोन सेकंद विध्यापन संकष्टी चतूर्थी पुजन विधी चतूर्थी तीथी प्रातह जल्दी उठकर स्नानादी करने के पश्चात पिले या लालरंग के वस्त्रधारन करे। मंदीर की साफ सफाई करे और गणेश जी की समक्ष दिपक प्रज्वलित करे। कब सिंदूर से गणेश जी का तिलक करे और फल फूल आदी अर्पित करते हुए विधिवत पुजन करे। गणेश जी को दुर्वा की 21 गांठ्या अर्पित करे व लड्डू या मोदक का भोग लगाय। पुजन पुर्ण होने के बादक्षमायाचना करे और गणेश जी की आर्थी करे। किस दिन चंद्र दर्शन और अर्ग्य का भी विधान है। किस दिन चंद्र दर्शन तो भी विवट्पाशन में झाल झाल